मिथुन रासी वालों का आजी का रासी फल्ल यणी की तीन दिसंबर 2020 का रासी फल्ल लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ तीन दिसंबर 2020 के पंचांग के बारे में आजी तीथी है त्रितिया नक्छत्र है आरद्रा पक्ष है क्रिस्न पक्ष दिन है गुरू वार आजी के दिन सुर्य उद्य का समय है 6 बजी की 58 मिनट में शुर्य अस्त का समय है 5 बजी के 23 मिनट में रितू है हे मन्त आजी का दिन काल है दस घंटे पचीस मिनट पैंटिस सिकेंड का महिना है मार्ग सिर्स आजी के दिन शुभ समय सुरू होता है 11 बज के 55 मिनट एम से 12 बज के 35 मिनट पी एम तक अशुभ काल सुरू होता है 10 बज के 26 मिनट एम से 11 बज के 8 मिनट एम तक राहु काल सुरू होता है 11 बज के 29 मिनट पी एम से 12 बज के 47 मिनट पी एम तक दिसासूल है दक्छिन दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सब्सक्रेब कर दें इस वीडियो के नीचे जै स्री कृष्न कमेंट कर दें इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले शमय का अनोखा टोट का भाग्यसाली रंग और भाग्यसाली आंक है तो आप उसे भी देखें सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ आपके घर पड़िबार के बारे में दोस्तो आने वाले समय से पहले अगर आपके घर पड़िबार में कहीं कोई पड़ेशानी कहीं कोई समस्या था तो आने वाले समय के दोरान उस पड़ेशानी को आपको खत्म करना होगा क्योंकि इस काम को करने में आपका शमय आपका भाग्य आपका साथ अबश्य देगा वैसे अगर आपके धन संपती की बात करें तो पैसों के दृष्टी कोन से आपका शमय सामानने रहेगा न जियादा बिहतर न जियादा खराब दोस्तों आने वाले समय से पहले अगर आपका पैसा कहीं रुका हुआ था कहीं फसा हुआ था तो आने वाले समय के दौरान उस रुके हुए धन को आपको प्राप्त करना होगा क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आने वाले समय के दोरान धन संपती के मामलों में पड़ेशानी का सामना आपको अवश्य करना होगा तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले शमय के दौरान आपके शुवास्त के मामलों में आपका शमय आपका साथ देगा या नहीं देगा मित्रों आने वाले शमय के दौरान अनचाहे खयालों को आपको अपने दिमाग से दूर करना होगा क्योंकि आने वाले शमय के दौरान आपको शान्त और तनाब से मुक्त रहना होगा क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आने वाले समय के दोरान आपके शुवास्त के मामलों में आपका शमय आपका साथ नहीं देगा मित्रों आने वाले समय के दोरान जिस काम को करने से आपको मानसिक तोर पे मजबूती मिले आप वही काम करें तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय के दोरान आपके लिए अनुखा टोटका भाग्यसाली रंग और भाग्यसाली अंक क्या है मित्रों तोट का बहुत ही जियादा सामानी है आने वाले समय के दोरान अपने समय को बिहतर और सांधार बनाने के लिए आपको जियादा से जियादा हरे रंग का वस्त्र पहनना चाहिए मित्रों आज आपके लिए भाग्य साली अंक है दो यानी की टू आज आपके लिए भाग्य साली रंग है लाल और मैरून तो यही था आज के दिन का रासी फल तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सब्सक्रेब कर दें इस वीडियो को आप हर जगह से यर कर धन्यवाद